कंजावला मर्ड केस में, हत्या केस में एक और CCTV सामने आया जिसमें यही आरोपी जो पाँच लड़के कार में थे, वो एक आटो रिक्षा में बैट कर जाते हुए भी दिखाई दिये हैं और इन नए-ने विडियो से यह पता चल रहा है कि कहीं न कहीं यह लड़के जूट बो यह सीसी टीवी सारी सच्चाई खोल देगा इस नए सीसी टीवी में नजर आ गए आरोपी एक साथ पांच आरोपी नजर आए एक सीसी टीवी में यह सीसी टीवी एक जनवरी की सुबा साहे चार वजे का है यहनी हादसे के उस रात का शायद यह आखरी वीडियो होगा जिसमें अंजली की मौत की पहली का एक बड़ा और जरूरी हिस्सा खैद है यह सीसी टीवी में उस रात के पांचों गुनहगार एक साथ जमीन पर खड़े दिखाई पड़ेंगे पांचों गुनहगार वही है जो उस रात बलेनोकार में सबार वही बलेनोकार जो उस रात एक हादसे का शिकार हुई वही कार जिसके अगले पहिये के नीचे फंसकर अंजली पूरी रात दिल्ली की पत्रेरी सडकों पर घिसकती रही वो अंजली जो CCTV में एक जगा बखायदा जिन्दा नज़र आ रही ये CCTV रात सवा एक बजे का है जब वो अपनी सहली निधी के साथ घर लोट रही CCTV फुटेश में साफ तौर पर देखा जा सकता है कि जो पांचो आरोपी है वो गाड़ी से उतरते हैं गाड़ी की जो बैक सीट है वहाँ पर चेक करते हैं कि कभी कहीं पर किसी कोई पर्स तो नहीं चूट गया है कोई और दसावेस तो नहीं रहा गया उसके बाद इनी पांचों में से एक वेक्ती जो लेफ्ट साइट के तरफ जो एकसल होता है यानि जो दो पईएं होते हैं उसकी तरफ नीचे जुक कर चेक करता है कि जो बाड़ी है उसकी तरफ देखता है कंजावला केस का ये नया वीडियो अब पुलिस के लिए केस को सुलजाने के काम आएगा इतना ही नहीं अब तक इस मामले में पुलिस जो लीपा पोती करती दिखाई दे रही थी उसकी भी हकीकत उजागर कर देगा यही CCTV जिसमें पांचो आरोपी आटो से भागते दिखाई दे रहे एक जन्वरी की सुबह साठे पांट बजे पांचो आरोपी अपनी कार को छोड़ देते हैं और आटो में सवार होकर वहां से निकल भागते हैं एक जन्वरी की सुबह चार बजे का ये एक्स्क्लूसिव वीडियो उन लोगों को कैद किये हुए है जिने बाद में अंजली को कार से रोधने के बाद 12 किलो मेटर तक घसीटने वाले पांचो आरोपियों को पोलिस ने अपनी गिरफ्त में लिया थे अब सवाल तो उठेंगे ही क्योंकि ये तमाम सीटीवी की तस्वीरे भी तो यही बातें चीक चीक कर सुना रही हैं तीन थानों के पुलिस 12 किलो मेटर का दाइरा नौ पीसी आर वैन और कागजों पर ही सही दिल्ली वालों की हिफाज़त के लिए गश्ट करती पुलिस इन सब के बीच एक कार में सवार पाँच हैवान 23 साल की एक लड़की को देश की राजधानी की चमकीली और पत्रीली सड़क पर पूरे 12 किलो मेटर तक पहियो तले रोटते रहे रोटते रहे और घूमते रहे कब लड़की की मौत हुई किस पल वो लाश मनी और कैसे वो लाश एक मोटर कार के पहिये के नीचे फस कर लगभग दो घंटे तक पत्रीली सड़क पर घूमती रही तीन थानों के पुलिस 12 किलो मेटर का दाइरा, 9 PCR वैन और काग्जों पर ही सही दिल्ली वालों की इफाज़त के लिए गश्ट करती पुलिस फिर भी ना उस कार को देख पाई ना उस कार में फसी लाश को जिस राट ये सुबा ये हाधसा हुआ वो 31 दिसंबर की राट थी सबसे ज्यादा गश्ट होती है। नए साल के जश्ट में शराब पी कर गारी चलाने वालों के लिए खास तोर पर सबसे ज्यादा इसी रात अलकोहल टेस्ट भी होते हैं। शिरुवाती रिपोर्ट के मताबिक कार में सवार पाचो लड़कों ने शराब पी रखी थी। पाचो लड़के एक लाश को अपनी कार से दो घंटे तक बारा किलोमीटर के दाएरे में घसीटते भी रहे। अब ऐसे में सवाल ये है कि 31 दिसंबर की रात जब सबसे ज्यादा पुलिस वाले सड़कों पर होते हैं तो फिर वो पुलिस वाले कहान अदारत थे। क्या नए साल के जश्न और सुरक्षा के नाम पर सिर्फ दिल्ली पुलिस सिर्फ नए दिल्ली के खास इलाकों में ही चोकसी होती हैं बाकी दिल्ली को भगवान भरों से छोड़ दिया जाता है। लिवान शुमिश्रा के साथ अर्विन दोचा दिल्ली आज तक।